इरान किसी भी वक्त इसराइल पर सीधा हमला कर सकता है लेकिन इस सब के बीच अमेरिका एक बार फिर से इसराइल की धाल बन कर सामने आया है अमेरिका, ब्रिटे, जर्मनी और फ्रांस ने इरान से साफ कह दिया है कि अगर उसने इसराइल पर सीधा हमला किया जिससे मिडलीस में बड़े युद्ध का खत्रा बढ़ता है तो इरान इसके नतीजे भुगतने के लिए तैयार रहे लेकिन इस सब के बीच इरानी रिविल्यूशनरी गाड कॉप्स यानि आयार जीसी भी अमेरिका को आँख दिखा रहा है दरसल आयार जीसी की कासिम सुलिमानी फ्लीट के एक कमांडर ने कहा है कि आयार जीसी सिर्फ एक तटवर्तिय सुरक्षा बल नहीं है बलकि इसकी अंतरराश्ट्य जलमार्गों में भी उपस्तिती दर्ज है और ये अंतरराश्ट्य जलमार्गों के किसी भी कोने में अमेरिकी सेना तक पहुँच सकता है दरसल आयार जीसी के कमांडर ने अपने बयान में कहा कि अमेरिका द्वारा IRGC नौसेना पर प्रतिबंध लगाये जाने के बाद हमने ये दिखा दिया कि IRGC सिर्फ एक तटवर्तिय बल नहीं है और ये किसी भी तरह के भारी जहाजों को सप्लाई करने में काबिल है वो अंतरराश्चिय जलमार्गों में मौजूद है नौसेना के बेड़े ने जिसमें घरेलू स्तर पर विकसित शाहीद महदवी समुदरी युदपोत प्रमुक के रूप में काम कर रहा था फारस की खाडी में फारसी द्वीप से अपना मिशन शुरू किया इस मिशन में अमेरिका ने IRGC के कमांडर को मार गिराया था अपने मिशन के दौरान शाहीद महदवी युदपोत मालगा स्ट्रेट सहित दुनिया के महतोपून और रन्नीतिक स्ट्रेट से होकर गुजरा है इरानी फ्लोटिला भूमत्य रेखा को पार कर अमेरिकी नौसेना के साथवे बेड़े के शेतर में प्रवेश कर गया है इस से अमेरिका को महतोपून संदेश मिला है आयार जीस के कमांडर का कहना है कि शाहिद महदवी युदपोत पहली बार डिएगो गारसिया द्वीप और हिंद महा सागर में सबसे महतोपून अमेरिकी ठिकानों में से एक के पास पहुँचा और 49 दिन की सफल यात्रा के बाद घर लोटाया हमने अमेरिकियों को संदेश दिया कि हम आपके सब से नजदी की बिंदू तक पहुँचने में सक्षम है इरानी कमांडर ने अपने इसी बयान में आगे कहा कि हमने पूरी तरह से पेशेवर प्रकृती को दोहराते हुए कोई तनाव पैदा करने की कोशिश नहीं की आई यारजी सी नौसेना का पांचवा शहीद लेफटिनेंट जनरल हज कासीम सुलेमानी बेड़ा 49 दिन का मिशन पूरा करने के बाद इरान लोटाया था और इस जहाज को शून्न डिग्री अक्षान्स भूमद्य रेखा और दक्षणी गोलार्द में ले जाया गया था आपको बता दे कि इस जहाज का वजन 2100 टन है ये लंबी दूरी के ओप्रेशन्स के लिए बनाया गया है ये एक बहुत देशिये पोथ है जिसकी लंबाई 240 मीटर और चौडाई 27 मीटर है ये मार्च 2023 में IRGC के नौसैनिक बेड़े में शामिल हुआ था ये युदपोथ सर्णी रेडार समुद्र से समुद्र और समुद्र से हवा में वार करने वाली और इलेक्ट्रोनिक वारफेर के लिए राडार सिस्टम से लेस है शाहिद महदवी युदपोथ कई तरह के लडाकू हेलिकॉप्टर्स लडाकू ड्रोन्स के साथ तेज हमलावर विमानों को ले जाने में काबिल है हाला कि इस सब के बीच इरान हर दिन खुद को और ज्यादा ताकतवर बना रहा है हाल ही में एक समारों के दौरान इरानी सेना ने अपने बेडे में कई नए हतियारों को शामिल करने की खोशना की थी IRGC का कहना है कि उसने अपने बेडे में नई लॉंग और मीडियम रेंज की एंटे शिप, क्रूज मिसाइले, कॉमबेट, जासू सी उपकरण, इलेक्ट्रोनिक वारफेर और कामी केस ड्रोन्स और नए नेवल रेडार को शामिल किया है इरानी सेना के मताबिक उसकी क्रूज मिसाइले, एक बड़े युद्पोत को या जहाज को अपने हमले से पानी में डूबो सकती है ये मिसाइले स्टेल्थ फीचर से लेस हैं जो दुश्मन के रेडार को चकमा दे सकती है आपको बता दे कि इरान ने अपने सभी नए हतियारों को सार्वजिनिक नहीं किया है बलकि उसने सिर्फ चुनिंदा हतियारों को आड़ डिस्पले किया था यहां तक कि जो मॉडल पहले से ही पॉपुलर हैं उनको लेकर थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है इरान ने 2654 हतियारों में से सिर्फ 210 स्वदेशी सिस्टम यानी 10 फीजदी से भी कम हतियारों को इस समारों में पेश किया है IRGC ने याजदेन या फराज नासिर सीरीज से मिलते जुलते दो दरजन ड्रोन डिस्पले किये इसके अलावा अबाबिल 3 ड्रोन के 4 यूनिट्स को इस समारों में रखा गया जिनकी रेंज 200 से 200 किलोमीटर है ये ड्रोन 5000 मीटर की उचाई तक उडान भरते हैं और इनकी हवा में एक शमता 8 घंटे उडान की है इसके अलावा अबाबिल 5 ड्रोन को भी इस सेरेमेनी में दिखाया गया ये ड्रोन 480 किलोमीटर तक हमला कर सकता है और ये 6 कयाम गाइड़िट मिसाईलों को ले जा सकता है जिनकी रेंज 6 किलोमीटर तक है या फिर ये 4 अलमस एंटी आर्मर मिसाईलों को ले जा सकता है जिनकी रेंज 8 किलोमीटर तक है अबाबिल 5 के बगल में मोहाजिर 6 ड्रोन को दिर्शाया गया ये ड्रोन 200 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से उडान भर सकता है इसकी रेंज 2400 किलोमीटर तक है ये 5500 मीटर की उचाई पर 150 किलोग्राम तक की मिसाईलों को ले जा सकता है ये ड्रोन और्टो पाइलिट सिस्टम से लेस है जो लेंडिंग और उडान भरते वक्त एक्टिव हो जाते हैं इसके अलावा ये संचार को बाधित करने या इलेक्ट्रोनिक वारफेर पेलोड से लेस हैं और इन ड्रोन्स के अलावा घादिर और घादिर एंटी मिसाईलों को भी यहां प्रदर्शित किया गया था जिनकी रेंज 300 किलोमीटर तक है ये 200 किलोग्राम तक का विस्फो टक ले जाने में सक्षम है साथ ही तलहाई क्रूज मिसाईल को भी IRGC ने सामने रखा इस मिसाईल की रेंज 1000 किलोमीटर तक है इसके साथ ही फतह 360 रॉकेट लांचर को भी दर्शाया गया था जो तीन ट्यूब रॉकेट लांचर से लेस है ये कमदूरी वाली सेटलाइट गाइड़ टेक्टिकल बैलिस्टिक मिसाईल है इसकी रेंज 30 से 120 किलोमीटर तक है ये 150 किलोग्राम तक का विस्फो टक ले जा सकती है साथ ही ये मैक 4 की स्पीड पर उड़ान भरती है बड़ी बात ये है कि इससे पहले कभी भी तलै और फते 360 सिस्टम इरानी सेना ने दर्शाया नहीं था ये तल्ड़ान था पर पर उड़ानी से थाना पर उड़ानी से करने से ।